दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम अंक ज्योतिष का एक नया कॉन्सेप्ट सीखेंगे और मैं कह सकता हूं कि शायद ये कॉन्सेप्ट आपको यूट्यूब पे और कहीं मिलेगा भी नहीं। Numerology किस तरह से आपके जीवन में फर्क डालती है, असर डालती है, तो अभी तक आप मेरे चैनल में कई सारे वीडियोस के माध्यम से समझ चुके होंगे और ये वीडियो भी ऐसा ही एक लर्निंग वीडियो है, यानी कि यहाँ पर आप आज एक पूरा नया कॉन्सेप्ट सीख कर जाएंगे और उसे अपनी लाइफ में अप्लाई करेंगे। खुद भी सीख सकते हैं, दूसरों को भी बता सकते हैं, उनकी भी हेल्प कर सकते हैं। इस कॉन्सेप्ट का नाम है Solution Number. Solution Number बताता क्या है, ये हमारी लाइफ में किस तरह से रिजल्ट डालता है, पहले हम इसको समझ लेते हैं, बाद में इसकी कैलकुलेशन समझेंगे और उसके बाद ये क्या-क्या इफेक्ट डाल रहा है हर एक नंबर को डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। तो Solution Number है क्या? Solution Number आपके attitude को बताता है कि जब भी कोई प्रॉब्लम, कोई challenges आपके सामने आता है तो आप उसे किस तरह से हैंडल करते हैं, आपकी वो पहली प्रक्रिया क्या होती है। साथ ही साथ कहीं-कहीं ये हिंट भी देता है कि आपका अपने प्रति सोचने का नजरिया क्या है और ये इस बात की भी हिंट देता है कि आप जहां पे जाने की सोच रहे हैं, जो ग्रोथ करने की सोच रहे हैं, उसको कैसे परसीव करते हैं। तो कुल मिलाकर आप किस तरह से प्रॉब्लम्स हैंडल करते हैं, challenges हैंडल करते हैं और ग्रोथ के लिए आपका माइंडसेट कैसा है, ये Solution Number बताता है। अब अगर आप हमारे वीडियो में पहली बार आए हैं और इस तरह के अंक ज्योतिष astrology के वीडियोस आपको बहुत पसंद आते हैं तो ये बिल्कुल शुभ मुहूर्त है, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबा दीजिए। वीडियोस बहुत लोग देखते हैं पर सब्सक्राइब बहुत कम लोग करते हैं, तो ये मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, इसे जरूर सुनिएगा। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि Solution Number को कैलकुलेट कैसे किया जाता है। इसके लिए आपको कुछ बातों का पता होना चाहिए और आप अपनी स्क्रीन पर भी इसको देख सकते हैं। दोस्तों, Solution Number कैलकुलेट किया जाता है आपके पूरे नाम से, आपका नाम इसमें जरूरी हो जाता है। अब हमें नाम लेना कौन सा है? मेरे घर में मुझे छोटू, पप्पू, टप्पू बुलाया जाता है, मेरे दोस्त मुझे ऐसे नाम से बुलाते हैं जो मैं आपको बता भी नहीं सकता, या फिर मेरा जो गर्लफ्रेंड है, मेरा पार्टनर है, वो मुझे बाबू सोना बुलाता है। अब मैं नाम चूज करूं तो करूं कौन सा? तो आपको वो नाम लेना है जो नाम आपके डॉक्यूमेंट्स में है, जो आपके ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स में जो नाम लिखा हुआ है वही नाम आपको आज कैलकुलेट करना है। इसके अलावा आप कोई और नाम नहीं लेंगे। आप ऐसा नहीं करेंगे कि मेरे डॉक्यूमेंट में तो रमेश कुमार श्रीवास्तव लिखा है लेकिन दुनिया मुझे राजू बुलाती है। नहीं, राजू बुलाती है उनको बुलाने दीजिए। आप अपना नाम लेंगे इस नंबर की कैलकुलेशन में रमेश कुमार श्रीवास्तव फॉर एग्जांपल। यहां पर आपको अपना सरनेम, मिडिल नेम और फर्स्ट नेम तीनों को ही लेना है और तीनों को ही कैलकुलेट भी करना है। तो चलिए एक एग्जांपल के जरिए मैं समझाता हूं आपको। लेट्स सपोज किसी का नाम है राज कुमार तिवारी, तो इस तरह से अपना पूरा नाम लिख लिया। उसके बाद आपको करना क्या है, उसके बाद आपको आपके जो नाम के पहले लेटर्स हैं, इनिशियल्स हैं, जैसे इस केस में आर के और टी, इनको ले लेना है, यानी कि आर के टी इसका इनिशियल्स बन जाएगा। इसको छोटा कर देते हैं, आर के टी, ऐसे आपको लेना है। देखिए हो सकता है कि आपके पास सरनेम ना हो तो आप उसको इग्नोर कर देंगे, हो सकता है आपके नाम में मिडिल नेम भी ना हो तो आप उसे इग्नोर कर देंगे। अगर आपके नाम में माता पिता, हस्बैंड या फिर ग्रैंडफादर का ऐसा कोई नाम है तो उसे भी आप इग्नोर कर देंगे, यानी कि आपको अपना खुद का नाम रखना। फॉर एग्जाम्पल जैसे गुजरात वगैरह में क्या होता है, रमेश भाई सुरेश भाई पटेल, इसमें जो सुरेश भाई है ये उनके फादर का नाम है, तो आप इसको इग्नोर कर देंगे, भले ये डॉक्यूमेंट्स में ही क्यों ना लिखा हो। तो सिर्फ ये व्यक्ति क्या लेगा, रमेश भाई पटेल, यानी कि पहला इनिशियल are और पटेल का पी, ऐसे आपको यहाँ पे कैलकुलेट करना है। अब हर एक अल्फाबेट की इंग्लिश में एक पर्टिकुलर न्यूमरोलॉजिकल वैल्यू है, अंक है, जो कि आपको स्क्रीन पर एक चार्ट दिख रहा है, उसमें आप हर एक लेटर का एक नंबर देख सकते हैं। इसमें नंबर 9 किसी को नहीं दिया गया है, इसलिए विचलित मत हो जाइएगा कि भैया नंबर 9 लगता पंडित जी लिखना भूल गए, नहीं भूले हैं, वो किसी का नंबर नहीं है। अब यहां पर आपको हर एक अल्फाबेट के नीचे उसका नंबर लिख देना है, जैसे कि इसी चार्ट से मैंने ये नंबर ढूंढ लिया। अब इनको हम जोड़ देते हैं, जोड़कर यहां पर आ जाएगा आंसर फाइनल 8। तो हमें क्या करना है, अपने इनिशियल्स को ऐड कर कर सिंगल डिजिट में कन्वर्ट कर लेना है। हो सकता है कि आप में से किसी का नाम का इनिशियल जोड़ते जोड़ते वो डबल डिजिट में चला जाए, 12, 13, 17, कुछ भी हो सकता है। लेट्स सपोज मान लेते हैं कि किसी का नाम ऐड करते करते 17 आ गया इनिशियल्स को, तो आप इसको क्या करेंगे, इसको वापस से वन प्लस सेवन करके 8 कर लेंगे। यानी कि आपका जो Solution Number है ये हमेशा हमेशा सिंगल डिजिट में होगा, इससे ज्यादा नहीं हो सकता और ये जीरो भी नहीं हो सकता। तो 1 टू 9 सिंगल डिजिट में ही आपका Solution Number होगा। आप इसे कमेंट करके लिख दीजिए कि आपका Solution Number क्या है, कमेंट करिए और बताइए कि आपका Solution Number क्या है। और इसके बाद मैं 1 से लेकर 9 तक के सभी Solution Numbers की जानकारी आपको देने वाला हूं, जिसे आप नोट कर सकते हैं। और आपकी ये जिम्मेदारी बनेगी कि पंडित जी जो नई खोज करके आए हो आप, ये कितनी एक्यूरेट है, ये कितनी आपके जीवन में अप्लाई होती है। इससे मेरा भी उत्साहवर्धन होगा और आपको भी कुछ नया सीखना होगा। दोस्तों अगर आप Numerology सीखना चाहते हैं, ये तो Numerology का एक छोटा सा टॉपिक है। अंक ज्योतिष की दुनिया बहुत बड़ी होती है और अंक ज्योतिष से आप बहुत कुछ प्रेडिक्ट कर सकते हैं, खुद सीख सकते हैं और अपनी लाइफ को ज्यादा लकी और बेहतर बना सकते हैं। इसके लिए मैंने पूरा फुली फ्लेज्ड एक कोर्स बनाया है ए टू जेड, जिसमें सिर्फ एक कोर्स है और उसमें सब कुछ आपको सीखने को मिलता है। ये कोर्स रिकॉर्डेड भी अवेलेबल है और आप इसकी पूरी जानकारी नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन के लिंक पे क्लिक करके प्राप्त कर सकते हैं। और इस कोर्स को आप विद इन अ मंथ सीख कर अपना खुद का काम भी शुरू कर सकते हैं और कंसल्टेशन देना भी स्टार्ट कर सकते हैं, या फिर अपनी खुद की पर्सनल लाइफ, फैमिली लाइफ को अच्छा बेहतर भी बना सकते हैं। अब अपने टॉपिक पे वापस आते हैं। तो दोस्तों हमने Solution Number निकालना तो सीख लिया। अब सबसे पहले बात करते हैं कि उन लोगों का लाइफ कैसा है जिनका Solution Number है 1। अब मान लीजिए जिसका Solution Number 1 है, उनके अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि ये ह्यूज ईगो और स्टबर्न नेचर के वाले व्यक्ति हो सकते हैं। एकदम जिद्दी किस्म के इंसान, ऐसे लोग अपनी जिद के सिचुएशन में लाइफ में आने वाले चैलेंजेस के लिए भी जिद्दी हो जाते हैं। जी हाँ, अगर ये अड़ गए अपनी बात पे तो फिर ये अड़ गए, फिर आप ये गला उतार दो इनका, पर ये अपनी बात से पीछे नहीं हटने वालों में से एक होते हैं। इसीलिए ऐसे लोग बहुत जल्दी किसी चीज के लिए पैशनेट नहीं होते हैं। लाइफ में बड़े कम चीजों के लिए पैशनेट होंगे, लेकिन जिस चीज के लिए हो जाएंगे फिर भूख क्या, प्यास क्या, नींद क्या, भूल जाते हैं। अब Solution Number एक और attitude देता है आपका कि एक तो आपको ना अकेले रहने में मजा बहुत आता है और अकेले ही अपनी समस्याएं अपने अंदर रखने में भी बड़ा आनंद आता है। यानी कि कई बार देखा गया ऐसे लोग अपनी प्रॉब्लम्स को घर परिवार में भी नहीं बताते हैं कि मुझे कोई दिक्कत है, मुझे कोई समस्या है, और सोचते हैं कि अगर मैं इनको बताऊंगा तो ये भी बेचारे परेशान हो जाएंगे। ये भी आदत आपकी बहुत ठीक नहीं है। जब आप अपने लव्ड वंस को या फिर जो आपके वेल विशर हैं उनको अपनी प्रॉब्लम्स बताते हैं तो बहुत अच्छे चांसेस हैं कि आपका सोल्यूशन भी वहीं से निकल आए। तो कई बार तो ये डेंजरस साबित हो जाता है क्योंकि आप स्ट्रेसफुल हो सकते हैं या फिर डिप्रेशन के शिकार भी हो सकते हैं। इसलिए अपने आप को एक हद से ज्यादा अलग थलग करना भी आपके लिए बिल्कुल एडवाइजेबल नहीं है। एक एडवाइस और है आपके लिए कि दूसरों को मूर्ख समझने की गलती भी मत करिए कि दूसरा कमजोर है, दूसरा मूर्ख है, मुझे उससे ज्यादा पता है, मुझे उससे ज्यादा आता है। ऐसी सिचुएशन में भी या ऐसी सोच भी आपको गर्त में डाल सकती है। ये भी गलतियां Solution Number वन वाले लोग अक्सर करते रहते हैं। आपका attitude ऐसा होता है कि आपके सामने बहुत ज्यादा लोग नहीं टिक सकते अगर आप अपने पे आ जाते हैं, लेकिन इस स्वभाव को कभी भी एरोगेंस में मत बदलने दीजिएगा। यूजुअली होता क्या है कि अगर आपका Solution Number वन है तो आप दूर से देखने में घमंडी लगते हैं, बहुत जल्दी ओपन नहीं होते हैं। इसलिए कोई व्यक्ति अगर खुली बाहों से आपकी मदद भी करना चाहता है ना, तो अक्सर वो पीछे हट जाता है ये सोच के तो यार इसके अंदर तो बड़ा attitude है, बड़ा घमंड है। इस तरह की प्रॉब्लम अगर आती है आपके अंदर तो समझ जाइए यही आपकी ग्रोथ में एक बहुत बड़ा रोड़ा भी बन सकती है। आपको अपनी प्रॉब्लम्स और साथ ही साथ अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाला attitude दोनों पे नजर डालने की जरूरत है और दोनों को चेंज करने की जरूरत है। इन शॉर्ट, अगर Solution Number वन है आपका तो आपके अंदर कैपेसिटी तो है बहुत बड़े-बड़े काम करने की, लेकिन अगर आप अकेले चल रहे हैं तो यहां पर आपकी जो स्पीड है वो स्लो हो सकती है। आपको अपने व्यवहार में फ्रेंडली नेचर ज्यादा लाने की कोशिश करनी है, जिससे कि जो बड़े लोग हैं या पावरफुल लोग हैं या जो कहीं से भी आपकी हेल्प कर सकते हैं उनको कोई भी एक गलत इंडिकेशन आपकी पर्सनालिटी का नहीं जाना चाहिए। तो ये था Solution Number वन मेरी तरफ से। आप में से कितने लोगों ने मेरी बातों से रिलेट किया जिनका Solution Number वन है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं Solution Number टू के बारे में। ये लोग सेंसिटिव नेचर के, इमोशनल होते हैं, इतने इमोशनल कि अपनी छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स को भी खुद ही कॉम्प्लिकेटेड बना लेते हैं, यानी कि सिंपल भाषा में कहूं तो ओवर थिंकिंग करते हैं। ऐसे लोगों को देखा गया है कि जब ये थर्टी क्रॉस करते हैं तो इनको नींद का भी इशू आता है, या बहुत कम सोते हैं या बहुत ज्यादा ही सोने लग जाते हैं। कुल मिला के नींद या तो ज्यादा है या तो कम है, इस तरह की प्रॉब्लम भी देखने को मिलती है। एक्चुअली ये लोग अपने डिसीजन इमोशनली और बहुत जल्दबाजी में भी ले लेते हैं, या फिर बहुत ही ज्यादा इंपल्स में आके ले लेते हैं। कोई आया, दोस्त आया, यार आया, पापा आए, उन्होंने दो चार मोटिवेशनल डायलॉग मारे या फिर आपको कुछ अच्छी अच्छी बातें बोली और आपका डिसीजन बदल गया। इस वजह से कई बार ये अपनी चैलेंजेस को, अपनी प्रॉब्लम्स को और ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड कर लेते हैं, घबरा भी जाते हैं, लगता है कि प्रॉब्लम्स को मैं सॉल्व नहीं कर पाऊंगा, और कई बार ये अपना पेशेंस खोते हुए भी नजर आते हैं। आपकी लाइफ में जब भी चैलेंजेस आएंगे आप सोचेंगे कि यार इससे कॉम्प्रोमाइज कर लूं या फिर कोई और आ जाए मुझे इस प्रॉब्लम से निकालने का। लेकिन ये तो हो गई नेगेटिव बातें, अब पॉजिटिव बातें इनकी क्या है।
अगर इनको प्रॉपर टाइम मिले और एक पीसफुल एनवायरनमेंट मिल जाए अपने प्रॉब्लम्स पे काम करने का, अपने सॉल्यूशंस ढूंढ, खुद ढूंढने का, तो इनसे बेहतर तरीके से कोई सॉल्यूशन नहीं ढूंढ सकता। इनकी सबसे खास बात यह है कि ये सबका साथ सबका विकास पे विश्वास करते हैं, यानी कि मेरे साथ जो काम कर रहे हैं और मेरे नीचे जो काम कर रहे हैं ये भी खुश रहें और मैं भी खुश रहूं। इसलिए भी ये बहुत ज्यादा प्रेशर वाली सिचुएशन में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते। पीसफुल एनवायरनमेंट में ये अपनी लाइफ का बेस्ट देते हैं और फिर तो चाहे बड़ी से बड़ी समस्या ले आओ इनके सामने, ये उसका भी पीसफुल सोल्यूशन लेकर चले आएंगे। इसलिए ऐसे लोग उन सभी कामों में, जैसे कि जहां पर नर्चरिंग केयरिंग है, मेडिकल जैसे होता है, साइकेट्रिस्ट या फिर नर्स वगैरह जो काम करती हैं, या फिर ऐसे काम जहाँ पे मीडिएटर्स की जरूरत पड़ती है, जहाँ पे सलाहकार की आवश्यकता पड़ती है, दे डू वेरी वेल. ये वहां पर बहुत अच्छा करते हैं क्योंकि इनका नेचर बाय डिफॉल्ट ऐसा ही है। ये स्ट्रांग है, पेशेंट हैं, इमोशनली थोड़े से कमजोर नजर आते हैं, यानी कि जल्दी जल्दी चीजों का फर्क पड़ जाता है और ऐसे लोग आजकल बड़े कम मिलते हैं। लेकिन अगर आप में से ऐसे कुछ हैं तो बिल्कुल चिंता मत करिएगा, ये कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, इसको सॉल्व किया जा सकता है। अब आपको बस इतना समझना है कि आपको अपने आप को इस एनवायरनमेंट में, ऐसे एनवायरनमेंट में डालना है जहां पर कोई आप पे दबाव ना बनाए, जहां पर कोई आपको हड़बड़ी ना करे और कभी भी किसी से इन्फ्लुएंस होकर इम्पल्स में डिसीजन मत लीजिए। अदरवाइज आपको लगेगा कि यार मैं फालतू में मैंने यार फैसला ले लिया या फालतू में मैंने किसी को ये कह दिया। कोई भी व्यक्ति आपके पास आ रहा है, आपको कुछ कह रहा है, आपको सुना रहा है, आपको मोटिवेट कर रहा है, उसकी बात यहाँ से सुनिए, यहाँ से निकाल दीजिए, या फिर गौर करिए कि क्या वो सच भी कह रहा है या नहीं कह रहा, पर तुरंत डिसीजन मत लीजिए, एक दो दिन अपना टाइम लीजिए। आप देखेंगे, आप अगर आपकी भी ऐसी आदत अभी होगी ना तो कोई खास समस्या आप फील नहीं कर रहे हैं, अपनी प्रॉब्लम्स अपने चैलेंजेस को बखूबी हैंडल कर रहे हैं। तो ये था Solution Number 2 हमारी तरफ से। आप में से कितने लोगों ने रिलेट किया उसे कमेंट करके जरूर बताइए। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं उन सभी लोगों का जिनका Solution Number 3 है। Solution Number 3 होता है जिद आपके अंदर है, एक तरह का अड़ियल नेचर भी आपके अंदर होता है। आप अपने काम के प्रति अड़े रहने वालों में से हैं, जिसकी वजह से आप बेहतर सोल्यूशन को नजरअंदाज भी कर सकते हैं। इससे भी खराब चीज ये है कि आप हमेशा अपने रिजल्ट पर विचार नहीं करते हैं और अपने प्रोसेस पर ही विचार करते रह जाते हैं। अब ये बात कहोगे कि तो गीता में तो यही लिखा है, नहीं, गीता में लिखा है कि आपका जो कर्म है आपका उस पर ही अधिकार है, इससे अलावा आपका रिजल्ट पे अधिकार नहीं है। आप उस कर्म को कितना बखूबी कर रहे हो, क्या उसमें आपने स्मार्ट तरीका लगाया है, स्मार्ट वर्क किया है या फिर नहीं, ये भी आपको ही सोचना है। ये एक तरह का ऐसा Solution Number है जिस व्यक्ति के पास पोटेंशियल तो भर भर कर है, लेकिन वो किसी और से सीखना नहीं चाहता, किसी और को बताना भी नहीं चाहता कि मैं क्या काम कर रहा हूं। इस वजह से आप में से कई लोग ना फ्रस्ट्रेट हो जाते होंगे कि यार मैं मेहनत तो बहुत कर रहा हूं पर मेरा रिजल्ट कहाँ है, वो चीज़ कहाँ है। सबसे अच्छी बात यह है कि आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स शार्प कर देता है ये नंबर, आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी भी बहुतों से बहुत अच्छी कर देता है, जिस वजह से आपकी वाणी भी अच्छी है, आपका बात करने के अंदाज से लोग मोहित हो जाते हैं और वो आपसे जुड़ना चाहते हैं। और कभी-कभी क्या होता है ना, उन्हें लगता है कि आप उनकी प्रॉब्लम का ज़्यादा बेहतर सोल्यूशन बता सकते हो, और इस चीज़ में भी कभी-कभी आप दूसरों को बताने लग जाते हो पर अपने आप को नहीं कर पाते हो। हम हमेशा दूसरों के बहुत अच्छे जज होते हैं और अपने बहुत अच्छे वकील होते हैं।
यही प्रॉब्लम कहीं ना कहीं आपके साथ ये Solution Number लेकर आता है। लेकिन अगर इस Solution Number ने अपने जो प्रोसेस है उसको समझा, उस पर थोड़ी देर गौर किया और ये सोचा कि यार इस प्रोसेस को मैं और ज्यादा कैसे स्मार्टली चेंज कर सकता हूं, अपने फेवर में ला सकता हूं, बाकी मेरे पास कम्युनिकेशन स्किल तो है ही, कंट्रोलिंग नेचर भी मेरे पास है और जिद्दी तो मैं हूं ही। उसके बाद ये अपनी प्रॉब्लम्स को, अपने चैलेंजेस को बहुत बखूबी हैंडल कर लेता है। हमें इन सारी चीज़ों को जो कि आपको बेहतर बना रही है, कॉन्फिडेंट बना रही है, इन्हें आपकी कमजोरी बनने नहीं देना है, इन्हें आपकी ताकत बनाना है। अब यह है Solution Number 3। आप में से कितने लोगों ने रिलेट किया कमेंट करके जरूर बताइए। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अगर आपका Solution Number 4 है तो इसका क्या अर्थ होता है। जिनका Solution Number 4 होता है ना, आप इनका स्वभाव देखोगे तो बड़े प्रैक्टिकल नजर आते हैं। ये इमोशनली होते हैं लेकिन उस इमोशंस में बहुत ज्यादा जल्दी डिसीजन ले लें ऐसा नहीं होगा। ऐसा सिर्फ एक केस में होगा, लव लाइफ में। बाकी की जो इनकी लाइफ है, जैसे प्रोफेशनल लाइफ या फैमिली लाइफ आप कह सकते हो, उसमें ये बहुत ज्यादा इमोशनल होकर फैसले नहीं लेते हैं, चीजों को जज करते हैं और प्रैक्टिकली जज करते हैं, जिस वजह से इनका जो डिसीजन है वो औरों को पसंद नहीं आता। और, और लोग इनसे एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि भैया ये तो ये करेगा, पर उन-, उन्हें कहते हैं कि भैया मैं ये कैसे करूं, कुछ मुझे ना प्रूफ है ना फैक्ट्स है, आप बस मनगढ़ंत बातें बना रहे हो, मैं कैसे इस पे फैसला लूं। ये इनके स्टेटमेंट्स होते हैं, जिस वजह से आप देखोगे इनका Solution Number 4 है, इनको बहुत ज्यादा लोग पसंद करते नहीं है, क्योंकि ये सच की बात करते हैं, ये फैक्ट्स की बातें करते हैं और आज की दुनिया में कोई सच नहीं सुनना चाहता और फैक्ट सुनकर तो लोग दसों को दूर भाग जाते हैं। इसीलिए आपके लाइफ में आप सोल्यूशन कर लोगे, आप प्रॉब्लम्स को सॉल्व भी कर लोगे। लव लाइफ को बस अलग हटा दो, वहां पर पता नहीं आपको क्या हो जाता है कि आपका प्रैक्टिकलनेस सब कुछ चला जाता है कहीं और, भाग जाता है वो दूर आपसे। आपके अंदर एक खास बात और भी है ना कि आप आने वाली प्रॉब्लम्स को भांप भी लेते हैं और आपकी स्ट्रेंथ सबसे बड़ी पेशेंस, काइंडनेस, ये दो स्ट्रेंथ आपकी है। कई लोगों को आपका व्यवहार रूड भी लग सकता है, जो कि आपको परेशान करेगा कि यार मैं तो रूड हूं नहीं, मैं तो सच बोल रहा हूं, मुझे तो इसी तरह से बात करनी आती है और ये तो बात करने का सबसे अच्छा तरीका है। लेकिन मैंने जैसा कहा ना, गलती आपकी नहीं है, गलती इस दुनिया की है कि उन्हें अब सच सुनना, प्रैक्टिकल बातें सुनना, साफ सीधी खरी बातें सुनने की आदत अब नहीं रह गई है, जिस वजह से आपको दिक्कत होती है। पर मैं यहाँ पे आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अपने व्यवहार में, अपने प्रॉब्लम सॉल्विंग के अप्रोच में आपको किसी भी तरह का कोई मेजर चेंज करने की जरूरत नहीं है। बस चीजों को और प्रैक्टिकल होकर देखिए, पेशेंस रखिए, जो कि आपके अंदर ऑलरेडी है, आपकी लाइफ में आप बहुत अच्छा कर सकते हैं। तो ये था Solution Number 4 का डिस्क्रिप्शन। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अगर आपका Solution Number 5 आता है। जिनका Solution Number 5 आता है, ऐसे लोग ना, कईयों को लग सकता है कि ये तो बड़ा ओल्ड फैशन्ड है, इसको मॉडर्न चीजें क्या आएंगी, ये कैसे मॉडर्न चीजों को समझेगा। इनके अंदर भी ये बात होती है कि इनको लगता है कि दुनिया इनको ओल्ड फैशन समझ रही है, इनके काम करने के तरीके को ओल्ड फैशन समझ रही है, बट इनके अंदर जो अप्रोच होता है वो ये है कि ये सबसे ज्यादा मॉडर्न बनने के लिए तैयार हैं। आउटडेटेड दुनिया समझती है, लेकिन ये एवरी टाइम रेडी है कि मुझे नई चीजें सीखनी, नई टेक्नोलॉजी सीखनी, नई तरीके से काम करना सीखना है, मुझे हर टेक्नोलॉजी का फायदा भी उठाना है, मुझे मॉडर्न कपड़े भी पहनने हैं और मॉडर्न लोगों के साथ घुलना मिलना भी है। ये इनकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है कि ये पीछे नहीं हटते, ये हार नहीं मानते। आप इनके बारे में कुछ भी सोचो, अच्छा हाँ, कई बार इन, इनके मन में आता है, ये भांप जाते हैं कि लोग इनके बारे में कैसा सोच रहे हैं, ये ऐसा कई बार ओवर थिंक भी कर लेते हैं कि लोग मुझे बहुत आउटडेटेड समझ रहे हैं, इनका मॉरल डाउन हो जाता है इस वजह से, लेकिन ये कभी भी उनकी ग्रोथ में रोड़ा नहीं बन सकता। बस कभी-कभी ये बेचारे दुखी हो जाते हैं इस चीज़ को लेकर। ट्रेडिशन और मॉडर्नाइजेशन दोनों को साथ में लेकर चलना, ओपन माइंडेड रहना, ट्रेंड के साथ चलना, ये आपका प्रॉब्लम सॉल्विंग attitude होता है। और इसके बजाय आप की सबसे अच्छी बात यह है कि आपको जब कुछ नहीं पता होता है कि आपको मुझे ये नहीं आता है, आप फिर भी बैठकर सीखते हो। कोई सिखाने वाला मिल गया तो अच्छी बात है, नहीं तो आप किसी भी सोर्स से वीडियोस देखकर, बुक्स पढ़कर अपने आप को कुछ नया सिखाते रहते हो। That is why solution number five को सबसे ज्यादा पावरफुल नंबर भी बोला गया है इस पूरे चैप्टर में। अब ये था Solution Number 5 का डिस्क्रिप्शन मेरी तरफ से। आप में से कितने लोगों ने मेरी बातों से रिलेट किया, कमेंट करके जरूर बताइए। अब आगे बढ़ते हैं, वीडियो में बात करते हैं अगर आपका Solution Number 6 होता है तो क्या होता है। Solution Number 6 के पास क्रिएटिविटी की पावर है और ये अपनी प्रॉब्लम्स को क्रिएटिव वे में सॉल्व करते हैं। साथ ही साथ एक क्वालिटी और है जो इन्हें दूसरों से खास बना देती है, वो ये है कि सिचुएशन में बहुत जल्दी जज ना करना। बस एक चीज को जो इन्हें परेशानी में डालती है वो है टू मच प्रेशर। ये बहुत जल्दी अपने ऊपर प्रेशर फील करने लग जाते हैं। और दूसरी प्रॉब्लम इनकी ये है कि कई बार अपनी प्रॉब्लम्स के सोल्यूशन के लिए दूसरों पर डिपेंड होना ज्यादा बेहतर समझते हैं। डर भी आता है, घबराहट भी होती है कि मेरे पास सोल्यूशन तो है, लेकिन अगर मैं इस सिचुएशन में हाथ डालूंगा कहीं ये सिचुएशन मेरे काबू से दूर ना चली जाए। इसलिए अपने आप को रिस्पॉन्सिबल बनाने से थोड़ा सा दूर हटते हैं और ये सोचते हैं कि यार ये सामने वाला पहले ये काम कर लेना, इसको देख लूंगा, इसकी गलतियां देख लूंगा, इसकी अच्छाइयां देख लूंगा और फिर मैं कर लूंगा। पर ये लीड फ्रॉम द फ्रंट नहीं कर पाते हैं। दूसरों से हमेशा यह अपेक्षा भी लगाए रहते हैं कि दूसरे आएंगे और इन्हें सिखा देंगे, जबकि आप यहाँ पर गलत हैं। देख लीजिए अपनी जिंदगी, आपने पा-, पास्ट में देखा होगा कि आपने जिनसे जितनी उम्मीद लगाई है, लोगों ने हमेशा आपकी उम्मीदों को खराब ही किया है, आपको ये फील करने पे मजबूर किया है कि आप उनसे कम हैं। अब ईमानदारी आपके अंदर कूट-कूट कर भरी है। संघर्ष आपको हमेशा पावरफुल बनाता है, याद रखिएगा। Solution Number 6 आपकी ग्रोथ की चाबी ही यही है, संघर्ष, स्ट्रगल और लीड फ्रॉम द फ्रंट करने का attitude अगर आपके अंदर है, क्या करोगे? ज्यादा से ज्यादा गलतियां ही तो करोगे। चार लोग हंस लेंगे लेकिन वो गलती वहां पे रिपीट हो जाएगी, उसके बाद वो गलती आप कभी रिपीट नहीं करते हो। और आपके अंदर जो काबिलियत है वो ये है कि दुनिया एक प्रॉब्लम को जिस तरीके से सॉल्व कर रही है, आप उस तरीके से सॉल्व करें ये ज़रूरी नहीं है। आप एक अपना नया अप्रोच लेकर आते हैं, क्रिएटिव अप्रोच लेकर आते हैं। कई बार लोग उसको नहीं समझ पाएंगे, यहाँ पर दिल छोटा करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। तो ये था Solution Number 6 मेरी तरफ से। अब आप में से कितने लोगों ने Solution Number 6 से रिलेट किया है कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगर आपका Solution Number 7 है। ऐसे लोग बहुत इमोशनल होते हैं और जब भी चैलेंजेस में फंसते हैं तो ज्यादातर इनके डिसीजन भी इमोशंस में ही आते हैं। सो उस टाइम पर ये प्रैक्टिकल नहीं रह पाते और फिर जब कभी लाइफ में हार्ड चैलेंजेस आते हैं तो इन्हें कई तरीके की प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है। ऐसी सिचुएशन में आप खुद से झूठ बोलने लग जाते हैं क्योंकि आप प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन के बजाय अपने आप को कंफर्ट जोन में रखना ज़्यादा पसंद करते हैं। ऐसा नहीं है कि आप चैलेंजेस से भाग रहे हैं, बट आप डरते हैं कि इसका रिजल्ट क्या होगा। हालांकि आपके अंदर हर एक वो एबिलिटी है जहां आप सही डिसीजन ले सकते हैं, बट अनफॉर्चुनेटली आपकी इनसिक्योरिटीज इन चैलेंजेस से निपटने में आपको रोकने लग जाती हैं। इसलिए ज़रूरी है कि अपने दायरे से बाहर निकलें और अपनी फीलिंग्स को अपने आप पर हावी ना होने दें। बस एक बार जब आपको ये एहसास हो जाएगा कि आपके डाउट्स और इनसिक्योरिटीज सिर्फ आपके दिमाग में है और असल दुनिया में है नहीं है, तो आप फिर खुद से ही शॉक्ड फील करेंगे। आप कैसे कितनी जल्दी सभी प्रॉब्लम्स को टैकल करने लग जा रहे हैं, आप भी इस चीज़ को देखकर शॉक्ड हो जाएंगे। तो ये था Solution Number 7 मेरी तरफ से। आप में से कितने लोगों ने इस बात से रिलेट किया कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं हमारे Solution Number 8 की। आपकी सबसे बड़ी क्वालिटी जो होती है वो है लीडरशिप। बाय नेचर आप में ये चीज होती है, फिर चाहे आप कितनी भी बड़ी टीम ऑर्गेनाइजेशन में क्यों ना हो, आप एक अच्छे लीडर की तरह हर एक चीज को मैनेज कर लेते हैं और कभी भी प्रॉब्लम सॉल्यूशन से भागते नहीं हैं। कहते हैं अरे क्या हुआ, अरे हो जाएगा, ठीक है। आप खुद जाते हैं सामने और लोगों से बातें करते हैं या लोगों को समझाते हैं और वो करिश्मा आपके अंदर आ जाता है वक्त के साथ कि आप चीज़ों को बखूबी मैनेज करते हैं। इसलिए Solution Number 8 को द मैनेजर भी बोला गया है। लेकिन इसके लिए आपको सीखना होगा कि आपके पास जो पावर है उसको और ज़्यादा सलीके से, तरीके से कैसे यूज़ किया जा सकता है, जिससे कि आप अपनी और अपनी पूरी टीम को पॉजिटिव रिजल्ट दे सके। हो सकता है कि आपका तरीका थोड़ा सा अलग हो, लोग आपको समझ ना पाएं, लेकिन आप दूसरों को मोटिवेट करने में, उनके अंदर पॉजिटिविटी लाने में कैपेबल होते हैं। एक खास बात मैंने जो Solution Number 8 वालों में देखी है वो ये है कि वो दूसरों को कंफर्ट फील कराते हैं और दूसरों के अंदर ये भावना डाल देते हैं कि वो बेहतर कर सकते हैं, वो अच्छा कर सकते हैं, जिस वजह से जब दूसरे इनके साथ काम करते हैं तो इन्हीं के साथ काम करना चाहते हैं क्योंकि इनके साथ वो सेफ एंड सिक्योर फील करते हैं। एक और प्रॉब्लम आपको बताना चाहूंगा जिसे आपको बैलेंस बनाने की जरूरत है, वो है पेशेंस। आप बहुत जल्दी अपना पेशेंस खोते हुए भी नजर आते हैं और कई बार देखा गया है कि इम्पेशेंट होकर आप जल्दबाजी में कोई डिसीजन ले लेते हैं जिसका रिजल्ट गड़बड़ हो जाता है। अब ये आपकी लाइफ में बहुत कम होता है, पर फिर भी थोड़ा बहुत तो होता है। आपको एक चीज और प्रैक्टिस करनी है, सीक्रेटिव होना। जो कार्य नहीं हुए हैं, जो काम नहीं हुए हैं, उनका ढिंढोरा पीटना बंद कर दीजिए, अदरवाइज वो होंगे भी नहीं। तो सीक्रेटिव अप्रोच या फिर जिसे आप कहते हैं गुप्त रणनीति, इसको आपको अपने जीवन में उतारना है। ऐसे मैं कई लोगों को जानता हूं जो Solution Number 8 लेकर बैठे हैं, उनके अंदर बहुत काबिलियत, बहुत स्किल्स नहीं है, बट उनका जो कॉन्फिडेंस है वो उनको आगे लेकर आता है। लेकिन उन, उनका सीक्रेट, सीक्रेटिव नेचर ना हो पाना ही उनको फिर से डिसअपॉइंट कर देता है। आपके अंदर कोई गलत attitude नहीं है, आप कभी किसी का बुरा नहीं कर सकते, ना ही किसी का बुरा चाहते हो। लेकिन अगर आपको लगता है कि कोई आपसे शाणा बन रहा है तो आप कहते हो कि आओ मैं बताता हूँ डेढ़ शाणा क्या होता है। यह है Solution Number 8। जब भी आपकी लाइफ में किसी भी तरह के challenges आते हैं तो आप बहुत जल्दी लो फील करने लग जाओगे, लेकिन तुरंत ही आपके अंदर कॉन्फिडेंस की धारा भी बहेगी। कई बार होता है ना कि Solution Number 8 को अगर बहुत टाइम तक सक्सेस नहीं मिली तो वो क्या करता है, वो डिप्रेस हो जाता है, वो एक कमरे में एकांत हो जाता है। लेकिन उसको बस एक छोटे से स्पार्क की जरूरत है, उसका कॉन्फिडेंस वापस आ जाता है, एक छोटी सी अचीवमेंट की जरूरत है, वो फिर सब कुछ हैंडल कर लेगा। तो ये था Solution Number 8 मेरी तरफ से। अब आपको ये डिस्क्रिप्शन कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब चलते हैं अपने लास्ट Solution Number पर, जो कि है Solution Number 9। By nature Solution Number 9 वाले लोग आपको काइंड और अंडरस्टैंडिंग ही मिलेंगे, दूसरों की फीलिंग्स को बहुत जल्दी समझने वाले मिलेंगे, किसके दिल में क्या है इन्हें पता है। लेकिन इनकी एक वीकनेस भी है कि ये अपने आप से दूरी बना लेते हैं। अगर इन्हें कोई हर्ट करता है तो ये पूरी दुनिया से कटते फिरते रहते हैं। इस वजह से अक्सर लोग आपको इंट्रोवर्ट भी समझने लग जाते हैं। हालांकि ऐसा कुछ है नहीं, अगर किसी को आपकी मदद की जरूरत होती है तो आप वहां जाने से चूकते भी नहीं है। इवन कई बार होता है ना कि हम मदद नहीं कर सकते सामने वाले की, तो Solution Number 9 वाला करता क्या है, अपने कनेक्शंस को ढूंढता है जो इस व्यक्ति की मदद कर सकता है और इन दोनों को वो आपस में मिलवा देता है। आप दूसरों की प्रॉब्लम्स को बहुत जल्दी समझ जाते हैं, बिना कहे समझ जाते हैं। भले ही आप किसी भी सिचुएशन में हो, आपकी लाइफ में कुछ भी चल रहा हो, पर आपका जो है कि मैं तो अपनी प्रॉब्लम्स को टैकल कर ही लूंगा, पर इस सामने वाले की हेल्प कैसे हो सकती है। लेकिन अब हर कोई आपको इस तरह से नहीं समझेगा। कई जगहों पर आपका ईगोस्टिक नेचर भी बाहर सामने आ जाता है, जिसमें आप खुद को सुपीरियर समझने लग जाते हैं। अहम ब्रह्मास्मि वाली फीलिंग आती है, अपनिच भगवान वाली फीलिंग आपको आ जाती है, और यहीं पे थोड़ी बहुत गड़बड़ी हो जाती है। Solution Number 9 में जो खास बात मैंने देखी है कि ये काम अपने तरीके से करते हैं, चाहे ये नौकरी कर रहे हो चाहे बिजनेस कर रहे हो, ये किसी की बहुत ज्यादा सुनते नहीं है। इनका अपना एक पैटर्न है काम करने का, और इनके आसपास वाले लोगों को पता भी है कि जितना अच्छा ये करता है उतना कोई और कर नहीं सकता, इसलिए बहुत ज्यादा लोग आपको कुछ बोलते भी नहीं है। एक कंडीशन और बनती है कि आप थोड़ा सा ना अगर पोलाइट नहीं है तो जरूर हो जाइए, अदरवाइज आप बहुत ज्यादा अलग थलग हो जाएंगे, जो कि एक अच्छी बात नहीं है। पोलाइट नेचर अगर ऑलरेडी आपके मन में है, आपके पास है, तो आप महसूस नहीं करेंगे इस बात को। आपके पास बहुतों का सहारा होगा, काफी सारे लोग आपको हेल्प करने भी आगे आते होंगे। इंपॉर्टेंट बात यह है एक और आपके कि बहुत ज़्यादा दूसरों के बारे में सोचना भी थोड़ा कम करना पड़ेगा। सबसे पहले हम अपना भला कर लें, दूसरों का भला अपने आप हो ही जाएगा। तो दोस्तों ये था Solution Number 1 to 9। अब एक बार मैं फिर बता दूं आपको, अंक ज्योतिष एक बहुत ही फैंटास्टिक सब्जेक्ट है जिसको आप सीख सकते हैं। इससे आप अपना करियर भी बना सकते हैं, अपनी लाइफ, अपनी फैमिली की लाइफ को भी बहुत हद तक इंप्रूव कर सकते हैं। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।